हाई गाईज और वेल्कुम बाक टो माई चैनल आज मैं आपके लिए एक किचिन क्लीनिंग वीडियो लेके आई हूँ यूज्विली तो हम सबकी घर में हाउस हेल्प्स होते हैं ये सारे काम हमारे करने के लिए हमारे मदद कराने के लिए बट वीकली मैं अपनी किचिन की क्लीनिंग खुद करती हूँ डीप क्लीन करती हूँ इसे क्योंकि आखिर हमारा घर है तो हमसे अच्छा कौन साफ करेगा तो चलिए देखते हैं वीडियो फूब आपको पसंद आएगा तो सबसे पहले शेल्फ को क्लीन करते हैं यहां पर मैं स्प्रे बॉटल से स्प्रे कर रही हूँ इसमें मैंने डिश्वाशर तो मिलाया ही है साथी साथ बेगिंग सोटा, लेमन थोड़ा सा विनेगर, वान टीजपून विनेगर मिलाया है इससे बहुत अच्छी क्लीनिंग होती है और जर्म्स और बेक्टिरिस भी दूर रहते हैं तो बीग में एक बार ही हमें जरूर करना चाहिए मैं सारी किचिन टाइल्स एंड इसका जो शेल्फ है यह भी इसी से क्लीन करूंगे एंड मैं यहां पर एक ब्रश कर यूज कर रहे हूं जिससे जल्दी से क्लीन हो जाए है एंड मैं हमेशे इसे एक स्प्रे बॉटल में बना के रखती हूं इस लिक्विट को बहुत हेल्फुल रहता है कोई पी चीज़ें क्लीन करना हो तो ग्यास टूप भी क्लीन कर लेते हैं मेरा ग्यास टूप बहुत साथा गंदा नहीं होता है क्योंकि मैं इसे टाइम टो टाइम साफ करती रहती हूं एक सुके कबरे से तो बस हल्का साई से क्लीन कर लेते हैं अब इसे एक माइक्रोफाइबर क्लॉट से पोच लेते हैं ग्यास टूप को हम तुरंती क्लीन कर लेना चाहिए तो ज्यादा ठीक रहता है आपने देखा होगा कि बहुत साथा गंदा नहीं होगा क्यास मेरा भी अगर अगर वो गंदा हो जाता है तो जबते जबते शुकते बहुत साथा प्रोब्लम हो जाती है उसे क्लीन करनें इसके stands में हटा के रख देती हूं, इसे में wash करके रख देती हूं और morning में फिर लगाती हूं इसे भी wipe out कर लेते हैं इक पर, अच्छे से टाइस तो clean हो गए है, अब shelf को clean करते हैं इस पर भी मैं same liquid डाल रही हूं, जो मैंने बना के रख रहे हैं अच्छी तरीके से clean कर लेते हैं हमारी जो house up होते हैं वो भी clean करती हैं, बट वो इतना time नहीं दे पाते हैं और इतने अच्छे से नहीं करती हैं, और mainly हमारा मन नहीं भरता है किसी की cleaning से जब तक हम खुद से cleaning नहीं करें इसलिए मैंने सोचा था, काफी time से मैं यह चीज़ कर रहे हूं, कि week में एक बार तो मैं अच्छे से clean करूंगी बाकी दिरों में तो time ही नहीं रहता है इतना, कि हम इतना clean कर पाएं इसे एक छोटे wiper से, ऐसे clean कर लेते हैं और लास्ट में मैं ते, फिर से wipe out कर दूँगी, cloth से सारे बर्तन क्लीन करने से पहले, मैं सारा shelf और tiles करती हूं, उसके बाद ही बर्तन क्लीन करती हूं अब यहां पर window को भी तोड़ा साफ कर लेते हैं यह भी काफी dust से और इस से जंदी हो जाती है कर दो अब सारे बर्तन क्लीन कर लेते हैं, सबसे पहले मैं बॉटल्स करोंगी और उसके बाद ग्लास के बर्तन वाश करके हटा दोंगी और फिर सारे यूटेंसिल्स करोंगी और यहां करोंगी कर दोटेंसिल्स कर दोंगी कर दोंगी कर दोंगी कर दोंगी कर दो कर दो कि अपिन दोगा है करने के बार आदे थी उसी को सब्सक्राइब करती हैं तरह सारे बरतन वाश करने ने के बाद हमें ने जितनी भी चीजे उस की हैं स्क्रबर्स वाइपर्स यह सब को अच्छे से वाश करना है एंड सिंग को भी अच्छे से साफ कर लेना है कि अ कि अ कि अ कि अ कि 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 पूआ कि टो अ खुब के नएंद हो तर कि शानको फुआ निएलियों अबज बैँने टोघ Ehem कर दो कर दो दो सावर को कर दो कर दो दो बप्रय गारे पर दो कुछ को थो जो बुद कर दो कर दो दो, और कोओंगा भ्लाव हैं, को अजय हो दो खाया हैं, को फद दोता हैं, को अग मैं हुआी हुआ हैं, को कि लुए हैं, को गना कि लुए हैं, को अग्त कि आथा हैं। हुआ हुआ है